सुर जैसे ही गाना बंद करती है, उसके सामने एक लड़का खड़ा होता है, जो बिल्कुल विदेशी लग रहा था। पैंट, शर्ट और उसके ऊपर से कोट और सिर पर हैट। वो सुर को देखता रह जाता है। दूर खड़ी अमृत की नज़र भी उस पर पड़ती है। वो खुद से हैरान होकर बोलती है, हाय रब्बा, ए कौन सी फ़िल्म दा हीरो इत्थे आ गया? सुर और दीप अभी भी एक दूसरे को देखे जा रहे थे कि तभी अमृत उन दोनों के पास आती है। अमृत दीप से कहती है, सत श्री अकाल जी। दीप अमृत की तरफ़ देखता है।
सत श्री अकाल।
हमारे पिंड विच कौन सी फ़िल्म की शूटिंग होने वाली है?
जी आ, मुझे नहीं पता।
सुर अमृत को कोहनी मारती है और धीरे से कहती है, क्या भूली जा रही है? तू चुप कर। वो फिर दीप की तरफ़ देखती है। हाँ जी तो मैं पूछ रही थी कि कौन सी फ़िल्म दी शूट वास्ते आप इधर आए हो? वैसे कोई भी हो तुसी टेंशन ना लेना, साडे पिंड के लोग आपका बहुत ध्यान रखेंगे, इससे आप अपना ही पिंड समझो। सुर बार बार अमृत को चुप कराने की कोशिश कर रही थी, पर वो रुक ही नहीं रही थी, बस बोली जा रही थी। दीप को भी अब उन दोनों की ऐसी हरकतें देखकर हँसी सी आ रही थी, पर वो बिना कुछ बोले बस मुस्कुरा रहा था। तभी पीछे से सुरजीत की आवाज़ आती है।
ओए दीप, मेरे यार, मेरी जान, आ गया तू।
सुरजीत भी उन तीनों के पास आकर खड़ा हो जाता है और वो दीप के गले लगता है। सुरजीत अमृत और सुर से कहता है,
अरे तुम दोनों यहाँ क्या कर रही हो? खैर, इससे मिलो। यह साडा यार दीप सिंह।
सुर और अमृत के चेहरे की हवाइयाँ उड़ जाती हैं। दीप को उनके चेहरे देखकर हँसी आ जाती है। माफ़ करना जी गलती से मिस्टेक हो गई। वो आप ऐसे तैयार थे तो मुझे लगा किसी फ़िल्म के हीरो होंगे। सुरजीत को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो उन सबसे पूछता है।
ये की हो रहा है? कोई बताएगा मुझे?
दीप हँसते हुए उसे सब कुछ बताता है। सारी बात सुनकर सुरजीत भी हंसने लगता है और सुर और अमृत संकोच में सर झुकाए खड़ी हुई थी। सुर अमृत से धीरे से कहती है, कितनी बार कहा है तुझसे, बोलने से पहले सोच लिया कर, पर नहीं, ऐसा कर लेगी तो तेरी शान में कमी नहीं आ जाएगी। अमृत बच्चों जैसा मुँह बना लेती है। चल अब। दोनों वहाँ से भागते हुए चली जाती हैं। दीप और सुरजीत उन्हें ऐसे देखकर हंसने लगते हैं।
ये दोनों कौन है जिसने तुझे फ़िल्म का हीरो समझ लिया? वो थी अमृत आ, तेरी भाभी। क्या भाभी? ओए होए, तूने तो बड़ी अच्छी खबर सुनाई। ओए पूरी बात तो सुन, अभी शादी हुई नहीं है। हम दोनों एक दूसरे नु प्यार करते हैं, पर अभी घर वालों को कुछ नहीं पता है। अरे तेरा यार आ गया है, अब चिंता ना कर, तेरी प्रेम कहानी तो मैं पूरी करवा कर यहाँ से जाऊँगा वापस। वापस जाऊँगा मतलब? अरे मतलब मैं यहाँ हमेशा के लिए रहने थोड़ी आया हूँ। इतने साल कनाडा में रहने के बाद मुझे नहीं लगता कि मैं इंडिया में रह पाऊँगा। पर छोड़ना, ये बता, वो दूसरी वाली कौन थी? वो वो सुर थी। सुर अमृत पक्की सहेलियाँ हैं, हमारी तरह ही उन दोनों की दोस्ती है। सुर।
उसके चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान आ जाती है।
ओए चल घर चलते हैं, काकी काका दादाजी सब इंतजार कर रहे हैं तेरा। चल।
दोनों दीप के घर की तरफ निकल जाते हैं। दीप अपने घर पहुंचता है, जहां उसकी बेबे दरवाजे पर ही उसकी आरती उतारकर उसका स्वागत करती हैं। वो उनके गले लग जाता है। कैसा है मेरा पुत्र, इतने सालों बाद तुझे देख रही हूँ, यकीन ही नहीं हो रहा कि तू सच में मेरे सामने खड़ा है।
यकीन कर लो बेबे, मैं आपके सामने ही हूँ।
दीप की बेबे की आंख से आंसू छलक जाते हैं। तभी दीप के दादाजी बोलते हैं,
साडे पिंड दा शेर अपने दादा से नहीं मिलेगा।
दीप खुश हो जाता है और उनके पास आकर उनके पैर छूता है। वो उसे गले लगा लेते हैं।
कैसे हैं दादाजी? तैनू देख लिया, बिल्कुल चंगा हो गया सी।
दीप अपने पिता से भी मिलता है।
इतने लंबे सफर से आया है, जा पुत्र थोड़ा आराम कर ले जाकर। जी दीप, मैं भी चलता हूँ, अभी शाम को आऊंगा। ठीक।